राविसान के मुख्यमंत्री अशोग गहलोत मेरा थन के दोरे पर है सुबह साड़े दस बजे उदैपूर से रवाना होकर पहुचेंगे डुंगरपूर के सागवाडा गाव ओबरी में MRC और साथी में प्रुशारसन गाउं की स्लांगत शिवर का अवलोकन करेंगे और इसके बाद में दोपहर साड़े बारा बजे गाउं ओबरी से उडान भरेंगे मुख्यमंत्री अशोग गहलोत दोपहर एक बजे बासवाडा जिले के गाउं बरवाला राजिया पहुचेंगे और इसकी बाद में बरवाला राजिया से तो फैर दो बज कर तीस मिनट पर रवाना होकर सवा तीन बजे चितोडगर पहुंचेंगे तो ही समयलपुरा में आयोजीत, MRC और प्रशासन गाओं के संग शिवर का अवलोकन किया जाएंगा कैम सल पर ही प्रस्तावित सभा को सम्होदित भी करेंगे मुख्यमंत्री अशूक गहलोत और उसके बाद में चितोडगर के नातवारा जाने का कारेक्रम भी मुख्यमंत्री अशूक गहलोत का बताया जा रहा है मुख्यमंत्री अशूग गहलूत नात द्वारा में रात्रे विश्राम करेंगे और देखे पूरे दिन चर्या मुख्यमंत्री अशूग गहलूत की रहने वाली है किस तरह से अलग-अलग कारेक्रमों में मुख्यमंत्री अशूग गहलूत शुरकत करेंगे और कल देखे कल की जो तस्वीर देखने को बिली थी फॉस जिन्याना आपको लगातार तस्वीरे भी दिखाए थी किस तरह से साधगी के साथ में उनका जनम दिन मनाए गया था और आज अलग अलग जगहूं के दौरे है मुख्यमंत्रिया शूग गहलूत करने वाले हैं हमार जनम दिन का मौका था ऐसे मैं आदिवासी बंदूओं के बीच पहुचे जनम दिन मनाया आदिवासी बंदूओं को सौगारते दी उनकी शूब कामना है लिए और महनाई राहत कैम्प्स जो हैं उनका अवलोकन किया इसके बाद और भी कारिकरम थे जिन में की मुक्षमंत् सित्म दोरा रहेगा आज सबसे पहले सरकेट हाउस में जन सुनवाई करेंगे जो की सीएम गैलोग का चिरपरचित अंदाज है आम जनता की समश्चाओं को परिवेदनाओं को सुनना और उनके निराकरन को लेकर आवश्यक दिशा निर्देश देना अधिकारियों को तो इ इसके बाद डूंगरपुर के सागवाडा जो खंड है वहाँ ओवरी में जो गाओं है वहाँ पर महनाई राहत केम्स का अवलोकन करेंगे इन केम्स में क्या विवस्ता है किस तरीके से आम जनता का रिजिट्रेशन हो रहा है इन तमाम चीज़ों को सीएम गैलोग और बिल्कुल रवी आपका बहुत बहुत शुक्रिया